नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे bihar में पंचायत चुनाव हुए करीब करीब एक साल से ऊपर का वक्त गुजर चुका है। विगत एक वर्षों में वर्तमान के जो mukhiya जी हैं, इनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया और इसके साथ साथ आगे की क्या रणनीति है, तमाम बिंदु पर बातचीत होगी। इसके अलावा वन नेशन वन पेंशन को लेकर के जब पूरे देश में चर्चा पर चर्चा हो सकता है, तो जब भारत का संविधान एक है, एमपी एमएलए भी जनता के द्वारा ही चुने जाते हैं और mukhiya जी भी जनता के के द्वारा ही चुने जाते हैं, तो एमपी एमएलए को हर तरह का सुख सुविधा और mukhiya जी को केवल मानदेय कहाँ तक उचित है, तमाम बिंदुओं पर बातचीत होगी। तो अभी हम लोग आए हुए हैं समस्तीपुर जिला। समस्तीपुर जिला में पटोरी प्रखंड पड़ता है और पंचायत का नाम है शिऊरा। यहाँ के जो वर्तमान mukhiya हैं सुबोध कुमार चौधरी जी हैं, तो इनसे जानते हैं कि जब आपने शपथ लिया, शपथ लेने के बाद आपका जब प्रथम हस्ताक्षर जो हुआ स्वर्ण अक्षरों में किस कार्य योजना को लेकर के किया गया। पहले तो आपको सुबोध जी Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका।
मैं सुबोध कुमार चौधरी, ग्राम पंचायत शिऊरा का मैं mukhiya, निर्वाचित mukhiya हूँ।
जी हम्म जी।
और जब मैं बहुत जनता जो है बहुत उत्साह से, मतलब भारी बहुमतों से हमको लोग चुना और उनका सहयोग रहा।
हम्म हम्म
और जब उनका सहयोग है तो मैं भी चाह रहा हूँ कि हमारा अपना जहाँ तक हो उनके साथ सहयोग रखूँ।
हम्म
हमने जब जीते तो जीतने के बाद जो है सो शपथ हुआ। शपथ के बाद हमको मौका मिला कुछ विकास का काम करने का, जिसमें हमने विकास का काम किए और अभी कर रहे हैं, जिसमें कि अभी हमने देखे पहला काम विकास का हम लोग जो है सो सबसे बड़ा प्रोडक्ट लिए घर घर कचरा लोहिया स्वस्थ अभियान का हमने लोहिया स्वस्थ अभियान का हमने काम किए।
हम्म हम्म पहला काम कौन सा हुआ? लोहिया स्वच्छता अभियान पर। हम्म हम्म हम्म
फर्स्ट सिग्नेचर मेरा हुआ था, अकाउंट खुला था उसी पर। और हमने घर घर कचरा उठाने का हमने काम करवा रहे हैं, जिसमें कि हमने अभी तक लोगों को छत्तीस लोगों को हमने नौकरी दी है।
हम्म हम्म
हमने वादा भी किए थे जनता लोगों से कि हमने नौकरी देंगे।
हम्म कि नौकरी भी देंगे। हम्म
जनता ने हम लोगों को कमेंट भी कर रहा था विरोधी लोग, यार mukhiya कहाँ से देगा, जब सरकार नहीं दे रहा है तो mukhiya कहाँ से नौकरी देगा।
हम्म हम्म जिस तरह से bihar के पूर्व जो डिप्टी सीएम है तेजस्वी यादव ने भी कहा था कि जब मैं मुख्य मुख्यमंत्री बनूंगा तो पहला हस्ताक्षर मैं नौकरी दूंगा।
लेकिन जी जी
इसी तरह से आपने भी वादा किया था और लोग आपके विरोधी कमेंट भी कर रहे थे।
जी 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 लेकिन फिर भी हमने छत्तीस लोगों को नौकरी दिए, जिसमें सफाई कर्मी हुए और एक सुपरवाइजर भी हुआ।
जी। हम्म हम्म हम्म
और घर घर से कचरा उठाने का हमने काम जो है सो किए, जो चालू है अभी, और बहुत अच्छा ही काम चालू है।
हम्म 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 हम्म
और उसके बाद बहुत सारा रोड बनाए, हमने छठ घाट का निर्माण किए, जो कभी आज तक हमारे क्षेत्र में छठ घाट का निर्माण नहीं हुआ था, छठ घाट का निर्माण भी किए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हमने राम जानकी हाई स्कूल में हमने जिम भी लगाए, ओपन जिम लगवाए और बहुत सारे ईदगाह वगैरह बनाए, मदरसा।
ओपन जिम जो है। हम्म। अच्छा प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा करीब करीब कितने लोग को आवास दिलवाए?
पूर्व का था हम लोगों के इधर तो कार्यकाल जी जी है, लेकिन उसमें मोटा मोटी वही जो है सो एक सौ बावन तिरपन आदमी का हमने दिए हैं और बाकी जो है सो फिर फंसा हुआ है।
लेकिन कार्यकाल तो आप ही का है ना। और लोग तो आप ही को जानेंगे। हम्म। हम्म।
उसमें जो है सो रिपोर्टिंग जो किया गया उसमें पाँच एकड़ कर दिया गया, जिसके कारण है वो नहीं हो पा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने कई बार उसको रिटर्न में भी हमने लिखे डीएम साहब के यहाँ, लेकिन अभी तक नहीं आ रहा है उस पर।
हम्म। हम्म।
लेकिन देखिए आगे अब है कि मतलब प्रधानमंत्री जी का कहना है कि फिर न्यू होगा।
हम्म।
अब देखिए कि कब न्यू होगा।
हम्म।
उसके बाद देख रहे हैं कि कहीं कुछ कोई काम का नहीं है। हम लोग इतने एकदम मतलब शिकंजा में कस दिए हैं, काम के प्रति बहुत सा शिकंजा कस दिए हैं।
हम्म। हम्म।
अभी देख रहे होंगे कि आंगनबाड़ी है तो सरकार उसके लिए कह रहे हैं कि उसको वेतन चाहिए, आशा है तो उसको वेतन चाहिए, लेकिन एक पीडीएस दुकान वाले भी है तो उन लोगों को भी देख रहे हैं धरना, लेकिन कहीं कुछ ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज देखिए कि one nation one nation card कर दिया, One nation card भी कर दिया गया कि जहाँ से मन है वहाँ से आप राशन उठा सकते हैं।
हम्म। हम्म। One nation one pension. जी जी जी। हम्म हम्म।
अभी देखने जा रहे हैं, अभी जो है फिलहाल वन नेशन पेंशन होने जा रहा है, विधवा पेंशन, मतलब जहाँ मन है वहाँ से आप उठा सकते हैं, पेंशन उठा सकते हैं।
हम्म। पेंशन उठा सकते हैं। हम्म।
तो हम लोगों का भी मान लिया कि हम लोग मुखिया बन गए, अभी हम देख रहे हैं कि मुखिया लोगों को कहीं कोई सेफ्टी नहीं, कहीं किसी प्रकार की सेफ्टी नहीं है।
हम्म। हम्म।
इससे पूर्व में पंचायती राज मंत्री थे अशोक सम्राट चौधरी, वो भी बोले कि आपको सेफ्टी दिया जाएगा, गार्ड दिया जाएगा, उस पर नहीं हो तो बोले कि आर्म्स का जो है सो लाइसेंस मिलेगा, लेकिन कहीं कुछ नहीं मिला।
सम्राट चौधरी थे हाँ।
आज के डेट में देख रहे हैं कि जो जनता आज वार्ड सदस्य हो, पंच हो, सरपंच हो, उसके बाद मुखिया हो, समिति हो, प्रमुख हो, विधायक हो, आज सांसद हो, प्रधानमंत्री हो, तो हर लोगों को देख रहे हैं कि जनता से उठ के ही जाते हैं, जनता के बहुमत से ही जाते हैं, जनता अप, अपना जो है सो मतदान देते हैं और वही जनता हमको भी मतदान दिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्या वही मतदान में उनका ये वैल्यूएशन है कि एक बार जब वो जीत जाए तो उनको वेतन चाहिए, पेंशन चाहिए, आवास चाहिए, पेपर चाहिए, फंड मतलब टोटल फैसिलिटी उनको चाहिए।
हम्म। हम्म।
और मुखिया को कहीं कोई फैसिलिटी नहीं। बराबर सुनते होंगे कि फलना जगह का मुखिया हत्या हो गया, फलना जगह मुखिया हत्या हो गया, और कहीं एक रुपया का कहीं कुछ नहीं, कोई उसका कोई व्यवस्था नहीं है। तो जब जनता, वही जनता वोट दे के मुखिया को भी चुना, वही जनता वोट दे के विधायक को भी चुना, सांसद को भी चुना, तो फिर सरकार के नज़र में दो नेत क्यों?
क्यों नहीं हाँ।
दुगुनित क्यों हो रहा है?
दोहरी नियत क्यों?
ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
आज के डेट में देख रहे हैं कि सर यदि विधायक जब दो बार जीतता है तो उसका पेंशन लागू हो जाता है दो दो बार का।
हम्म हम्म।
और हम लोगों के क्या मुखिया भी है तो आखिर वही बहुमत से है तो मुखिया का ठीक है, जो सिस्टम है नीचे स्तर का है कम हो लेकिन होना चाहिए। वन नेशन है तो वन पेंशन हम लोग को भी होना चाहिए, मुखिया को भी पेंशन होना चाहिए जीतने के बाद।
हम्म। तो क्या इसको लेकर के मुखिया प्रखंड स्तर पे संघ के द्वारा या समिति के द्वारा जो है, क्या अभी आप लोग इस पे चर्चा पर चर्चा नहीं करते हैं, या प्रखंड स्तर पे या जिला स्तर पे, या सरकार को आप लोग ज्ञापन कभी सौंपे कि नहीं सौंपे?
अभी तक तो हमने ज्ञापन नहीं सौंपे, लेकिन जिला अध्यक्ष का जो है, जितने भी पूरे bihar में जिला अध्यक्ष है उन लोगों को सौंपना चाहिए था, उन लोगों को सौंपना चाहिए था और आगे बढ़ना चाहिए था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर भी जहाँ तक भी हो रैली करना होता, धरना पे बैठना होता, जहाँ मतलब मंत्री लोग से मिलना होता तो हम लोग मिलते, लेकिन ये तो अध्यक्ष लोगों को करना चाहिए था।
तो इसके लिए तो जागरूकता चाहिए।
जागरूकता चाहिए, लेकिन जागरूकता होगा जब, जागरूकता तभी होगा जब हम लोग नीचे से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जितने भी काम आज तक धरती पे जो भी पूरा हुआ है वो नीचे स्तर से ही उठा है लोग।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग भी स्टार्ट कर रहे हैं नीचे से, ताकि आगे चल के हम लोग सफल करेंगे।
हम्म। इसके लिए तो आप लोगों को भी धरना प्रदर्शन आंदोलन करना होगा। अगर मान लीजिए कि जनता आपको चुन लिया तो बहुत सारे हैं विकल्प हैं आपको करने का, कर सकते हैं।
जी।
अच्छा बताइए कि आपके पंचायत में सरकार भवन बन गया?
पंचायत सरकार भवन हमारे यहाँ जो है सो मतलब अनुमति मिल गया है, डीएम साहब से मिल गया है, जमीन चिन्हित कर दिया गया, अनुमति करके हम लोगों को दे दिए।
हम्म हम्म। जमीन चिन्हित कर लिया गया। हम्म।
जो अब कुछ ही दिनों में हमने माटी उटी भर चुके हैं, अब जो है सो अकाउंट खुलेगा और काम चालू हो जाएगा।
हम्म। मतलब बजट सत्र के बाद आप लोगों का काम शुरू हो जाएगा।
बजट सत्र नहीं, उससे पहले भी हो सकता है काम हो, मतलब चालू हो जाएगा, इसलिए कि अलॉट हो गया मेरा पंचायत में।
काम शुरू हो जाएगा, मतलब अलॉट हो गया है। अच्छा।
पटोरी प्रखंड में दो ही पंचायत अलॉट हुआ है, जिसमें कि फर्स्ट है शिऊरा पंचायत, दूसरा है बहादुरपुर पंचायत।
हम्म।
जी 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 जी
बहादुरपुर पंचायत तो जहाँ पे आ, सरकार भवन, पंचायत सरकार भवन का निर्माण होगा।
जी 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 बनेगा। जी जी जी।
अच्छा बताइए, चार वर्षों के बारे में क्या कुछ सोचे हैं? जनता को आपने वादा किया था कि जैसे मैं मुखिया बनूंगा, नौकरी दूंगा और इस पंचायत को बेहतर करने के लिए, तो इस पंचायत को मॉडर्न ऐतिहासिक आदर्श बनाने के साथ साथ स्मार्ट पंचायत के रूप में डेवलपमेंट के लिए क्या कुछ आपकी योजना है?
ऐसा है कि इससे पूर्व में जितने भी हम लोग देखते थे कि पूर्व में जो होता था कि सरकार के पास फंड था, सरकार क्या करते थे कि पंचायत में अपना फंड दे देते थे, और पंचायत में लोग क्या करते थे कि अपना हिसाब से मुखिया लोग देखते थे कि कैसे क्या करना है, समाज मिलकर लोग कर लेते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी का जो योजना सब चल रहा है, यह डोंगल सिस्टम हो गया, और उसमें क्या हो गया, जीपीडी हो गया, जिसमें जीपीडी में क्या है कि आपको एक टाइड अनटाइड कर दिया गया।
हम्म। टाइड एंड टाइड व्यवस्था।
उसके अलावा क्या है कि आपको फर्स्ट में ही योजना लोड कर देना है।
हम्म।
कभी कभी होता क्या है कि हमने पांच योजना ले ली है, जिसमें पांच योजना में क्या हो जाता है कभी कि पता चलता है कि नहीं ये योजना नहीं करना चाहिए, पहले अर्जेंट ये है, दबाव हो जाता है, मतलब जनता लोगों का भी कि नहीं हमको ये योजना चाहिए, लेकिन हम लोगों को बांध दिया गया।
हम्म। हम्म।
बहुत कुछ सोच के भी हम लोग एकदम मतलब ये हो गए, मजबूर हो रहे हैं कि कैसे आगे चलेगा, जैसे जो स्थिति है सरकार का।
हम्म। हम्म। नहीं तो ग्राम पंचायत जो कहा जाता है, ग्राम सभा के माध्यम से भी तो आप लोग जो जो योजना बनाते हैं उसको भी तो कर ही सकते हैं।
उसको तो वही तो करके जीपीटी लोड किया जाता है, लेकिन उसमें क्या है ना कि जीपीटी पर मतलब सीमित हो जाता है।
हम्म।
दस योजना लिए तो दस योजना ही करना है आपके, दूसरा योजना आप नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन कभी कभी इमरजेंसी हो जाता है कि नहीं वो योजना करना है सरकार, मतलब कुछ समाज में ऐसा आ जाता है जनता के बीच में कि मुखिया जी वो योजना करना है, लेकिन हम लोगों को तो बांध दिया गया, उस तरह से है नहीं कुछ जो हम लोग कुछ कर पाएंगे।
दूसरा योजना है। हम्म। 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 मतलब पहले में और अब में अंतर हो गया।
लेकिन फिर भी हम लोग बहुत सा अंतर हो गया, लेकिन फिर भी हम लोग सोच रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा काम हो और जो सच्चाई हो वही काम हो, समाज के लिए काम हो, सार्वजनिक टाइप के ही काम हो।
हम्म। हम्म।
हम लोग अभी देख रहे हैं कि सोख्ता बना रहे हैं, सार्वजनिक सोख्ता बना रहे हैं।
सार्वजनिक काम। हम्म हम्म।
पंचायत सरकार भवन क्लियर हो ही गया, मेरा ये हो गया है, अनुमति मिल गया है।
हम्म हम्म।
उसके बाद घर घर कचरा उठाने वाला स्वच्छ लोहिया अभियान का ये मेरा सक्सेस हो गया है।
हम्म।
अब जो है सो सरकार का जो योजना आएगा रोड वाला में हम लोग को मतलब रोक लग गया कि रोड ढालना नहीं है।
हम्म फेवर बढ़ोतरी।
इससे पूर्व में ऐसा नहीं था, इससे पूर्व में था मुखिया जी लोगों की जितना रोड बना लीजिए, लेकिन हम लोगों को बांध दिया गया है, रोड भी ढालना नहीं है, जिसके कारण के जनता से प्रभाव पड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद हम लोगों का टारगेट था कि गरीब लोगों को चुन के जो है सो इंदिरा आवास दे, लेकिन अभी देख रहे हैं कि एक सत्र खाली चला गया।
हम्म।
हम लोग का जो एक टारगेट था वो तो टारगेट हम लोग का फेल हो रहा है, इसलिए कि हम लोग के रीजन में अभी तो कुछ हुआ ही नहीं, कुछ नहीं हुआ।
हम्म हम्म। कुछ नहीं।
रिपेयरिंग आया हुआ है तो सुन रहे हैं कि रिपेयरिंग है, लेकिन अभी तक कहीं कुछ नहीं है। हम लोग देख रहे हैं लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं है। जनता से जिधर भी जाते हैं तो मुखिया जी काम कैसे होगा, ये काम कैसे होगा, देखिए फोटो खींचा गया नहीं हुआ, पेपर ले लिए नहीं हो रहा है।
हम्म।
लेकिन हम लोगों को तो बंद गए ना।
हम्म।
पहले था मुखिया लोगों का कि एक बार जाके ब्लॉक पर धमकी दे देना है, चाहे कुछ बोल देना है जोर से, तो लोगों को काम हो जाता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वहाँ के भी पदाधिकारी लोग बोलते हैं कि मुखिया जी हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, ऊपर से कुछ आएगा तभी तो हम लोग कुछ कर सकते हैं।
बंधे हुए। सही बात।
तो सच्चाई यही है अब फिलहाल अभी।
तो आपने सुना कि जिस तरह से मुखिया जी ने क्या कुछ कहा पंचायत के डेवलपमेंट को लेकर, विकास को लेकर और सम्मान अधिकार को लेकर, जिस तरह से आए दिन मुखिया जी की हत्या होती है तो निश्चित तौर से हर मुखिया को कम से कम एक आर्म्स यानी लाइसेंस मिलना चाहिए ताकि वो आत्मसुरक्षा कर सके। क्योंकि मुखिया जी का जो काम होता है, मुखिया जी के डेवलपमेंट के साथ साथ मुखिया जी को ये भी काम करना है कि अगर गांव जवार में या पंचायत में कुछ भी अगर लड़ाई झगड़ा कुछ हो जाता है, चाहे वो किसी तरह का मामला हो, तो पंचायती भी करना है, यानी सरपंच का भी काम मुखिया जी को भी करना है। तो सुरक्षा के ख्याल से तो देखना ही पड़ेगा। और रहा सवाल वन नेशन वन पेंशन को लेकर के जब चर्चा पर चर्चा हो रहा है, तो निश्चित तौर से जिस तरह से भारत का संविधान एक है, त्रिस्तरीय जब पंचायत चुनाव होता है तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जितने भी प्रतिनिधि हैं उन लोग को हर तरह की जो सुविधा मिलता है, तो कुछ न कुछ सुविधा मुखिया जी को ज़रूर मिले ताकि वो पंचायत के डेवलपमेंट में, विकास में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले और विकास का काम से कर सके और स्मार्ट पंचायत के रूप में डेवलप कर सके। तो अब चलते हैं दूसरे पंचायत में, वहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट और विकास का काम किया गया है और आगे क्या रणनीति तमाम बिंदु पर बातचीत होगी। और इसके साथ साथ सम्मान और अधिकार की बातें होगी, उन पर भी उनका क्या कुछ सोच है, तमाम बिंदु पर बातचीत होगी। अपने Web Samachar में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।